नमस्कार दोस्तों, TPA INSIGHTS में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे ICP के बारे में। ICP को लेके मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उस पर लगातार कमेंट आ रहे हैं मेरे पास कि ICP paper hospital हमें नहीं दे रहा है तो उस कंडीशन में हम क्या करें। ICP मतलब Indoor Case Paper. ये क्या होता है कि ये Indoor Case Paper की Query reimbursement केस में भी लगती है और कोई केस डिनाइल हो जाता है कैशलेस के अंदर, और जब वो बिल रिम्बर्समेंट में लगाए जाते हैं उस केस के अंदर भी ये Query लग जाती है। तो अगर hospital ये डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं करता है तो उस कंडीशन में हम क्या करें। Hospital अगर Indoor Case Paper Dene se mna kare तो उसके रिगार्डिंग मैंने आज ये वीडियो बनाई है आप लोगों को। तो आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ICP को लेके मैं एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, उस पर मैंने डिटेल में बताया कि ICP क्या होती है, इसकी क्या Query लगती है, कैसे हम इसका आंसर कर सकते हैं, वो पूरा डिटेल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। ICP का मतलब होता है Indoor Case Paper. ये Query लगती है, रिम्बर्समेंट केस में भी लगती है, और कैशलेस अगर डिनाइल हो जाता है और बाद में अगर रिम्बर्समेंट करते हैं तो उस केस में भी हमारे पास Query लगती है। ICP paper हमेशा hospital ही प्रोवाइड करता है, क्योंकि ICP का मतलब ही होता है Indoor Case Paper, और Indoor Case Paper मिलते हैं hospital के पास। तो अगर hospital अगर पेपर देने से मना करता है, वो डॉक्यूमेंट्स देने से मना करता है, तो उस कंडीशन में हम क्या करें। ये सारे सवाल मेरे पास बार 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 रिपीट हो रहे हैं कमेंट के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू। तो इसका जवाब देने के लिए मैंने सोचा कि एक प्रॉपर वीडियो बनाया जाए ताकि सभी लोगों को इस बारे में पता लग सके। जब भी आपके केस के अंदर ICP की Query लगती है तो सबसे पहले आपको उस hospital में जाना है जिस hospital में आपने अपना ट्रीटमेंट कराया है। सबसे पहले वहाँ की TPA की एक टीम होती है, जैसे रिसेप्शन होता है वैसे ही एक TPA counter एक अलग से बना होता है। आपको सबसे पहले अपनी Query उनको दिखानी है, उनसे बातचीत करनी है। मोस्टली hospital के अंदर TPA वाले ही हेल्प कर देते हैं और इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है। सेकंड क्या होता है कि अगर TPA वाले इस चीज़ का सॉल्यूशन नहीं दे पाते हैं या Indoor Case Paper प्रोवाइड नहीं करते हैं तो आपको वहाँ के मैनेजमेंट से मिलना है, hospital के मैनेजमेंट से रिक्वेस्ट करनी है कि सर मेरे केस में ये Query लगी है, आप उनको Query लेटर दिखाइए और उनसे रिक्वेस्ट कीजिए, वो पेपर प्रोवाइड करेंगे आपको। फिर भी अगर मैनेजमेंट भी अगर आपको पेपर नहीं प्रोवाइड करता है तो थर्ड में क्या करना है आपको, जो डॉक्टर है, जो ट्रीटिंग डॉक्टर है, जिन्होंने ट्रीटमेंट दिया है, उससे आपको एक बार मिलना पड़ेगा और उसको भी सेम पेपर सेम Query उनको बतानी पड़ेगी, दिखानी पड़ेगी। वो आपकी प्रॉब्लम समझेंगे और हंड्रेड परसेंट आपको ICP के पेपर प्रोवाइड कर देंगे। फिर भी अगर ICP के पेपर प्रोवाइड नहीं करते हैं तो आप उनको ऑफिशियली एक मेल लिखोगे, जो उनकी hospital की मेल आईडी है, और hospital की मेल आईडी पे ही आप कम्युनिकेशन करोगे उनसे बार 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 रिवर्ट करोगे, रिमाइंडर डालोगे। तो कम्युनिकेशन करोगे तो एक आपके पास एक प्रूफ रहेगा कि मैंने hospital से इस डेट में ये Query के डॉक्यूमेंट्स मांगे थे और hospital ये प्रोवाइड नहीं कर रहा है। तो बार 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 रिमाइंडर डालने से hospital पे प्रेशर आता है और hospital कहीं ना कहीं इसको प्रोवाइड करने के लिए मजबूर हो जाता है। साथ में वो मेल आपको अपनी इंश्योरेंस कंपनी को भी भेजनी है, या तो उनको सीसी में रखना है, जैसे भी करना है आपको उनको भी इन्फॉर्म करना है कि hospital बार बार मेल डालने से भी हमें पेपर प्रोवाइड नहीं कर रहा है। तो हो सकता है उनके पास इंश्योरेंस कंपनी का कॉल जाए और वो लोग आपको ICP प्रोवाइड कर दें। उसके बाद क्या होता है, अगर फिर भी मेल का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है या hospital जवाब नहीं दे रहा है, कुछ भी रीज़न बता के मना कर दे रहा है कि हम प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो सबसे लास्ट में क्या होता है कि जिस भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर वो hospital है, सभी डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक सीएमओ ऑफिस होता है, चीफ मेडिकल ऑफिसर वहाँ बैठता है। सीएमओ का मतलब होता है चीफ मेडिकल ऑफिसर। आपको उनसे जाके रिक्वेस्ट करनी है और उनको बोलना है कि सर मेरे केस में Query लगी है, Query लेटर दिखाना है उनको, और वो आपकी हेल्प इस केस में ज़रूर करेंगे। आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है, जब भी ICP की Query लगती है तो कभी भी hospital के स्टाफ के साथ या डॉक्टर्स के साथ कोई बदतमीज़ी नहीं करनी है, पोलाइटली पेश होना है। पोलाइटली पेश होंगे तो आपको डॉक्यूमेंट्स ज़रूर मिल जाएंगे, चाहे वो आप अपने एंड पे किसी भी तरह की कोशिश करके ले सकते हो उनसे। अगर सीएमओ ऑफिस से भी नहीं मिलता है तो आप उनकी शिकायत करने के लिए आईआरडीए की एक वेबसाइट बनी हुई है, वहाँ पे भी आप इस चीज़ को लेके बोल सकते हो, मेल डाल सकते हो। फिर भी आपकी सुनवाई नहीं हो सकती है तो आप लीगल एक्शन ले सकते हो, अपना कोई वकील हायर कर सकते हो, उसके थ्रू आप जा सकते हो। इसमें इंश्योरेंस कंपनी को भी आप हर चीज़ सीसी में रख के या वर्बली उनको मेल करके बताओगे कि आप ने इतनी कोशिश की है बट hospital ICP के डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं करता है। बट मुझे ऐसा लगता है कि आप इतनी कोशिश करोगे और इतना ट्राई करोगे जो मैंने ऑप्शन बताए हैं तो हंड्रेड परसेंट मिल जाता है। कुछ ही hospital ICP देने से मना करते हैं या प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, अदरवाइज़ मोस्टली hospital फर्स्ट बार में ही, मतलब पहली बार में ही आप जाओगे तो डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड कर देते हैं। तो आज की वीडियो में आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि hospital अगर ICP के डॉक्यूमेंट्स indoor Case Paper अगर नहीं देते हैं तो उस कंडीशन में हमें क्या करना है, क्या प्रोसेस फॉलो करना है और कैसे वो डॉक्यूमेंट्स hospital से निकलवाने हैं, उसका पूरा प्रोसेस मैंने डिटेल में बता दिया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजिए, चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।